हेलो दोस्तों कैसे हो आप लोग मैं आसा करता हूँ कि आप सब बहुत बढ़िया होंगे आप सभी कफिर से ग्यान की बात हिंदी में एक नए वीडियो के साथ बहुत बहुत स्वागत है तो चलिए सुरू करते हैं आज की सवाल जवाब दो लेकिन सवाल जवाब सुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल में नए हो तो चैनल को सबस्क्राइब करके बेल आइगन को आल पर रख ताकि हम जब भी वीडियो पूश्ट करें आप तक जल्दी पहुंच सकते हैं जाजा टाइम वेश्ट ना करते हैं चलिए सुरू करते हैं आज की सवाल जवाब के ओर आज का पहला सवाब है सेकेंड और मिनट को हिंदी में क्या कहते हैं इसका सही जवाब है सेकेंड को हिंदी में पल कहते हैं और मिनट को हिंदी में छण कहते हैं सवाल नमबर दो भारत में कुल कितने हिंदू मंदीर हैं इसका सही जबाब है वर्ष 2001 की जनगर्णा के तवरान भारत में 20 मिलियन या 2 करोड से अधिक हिंदू मंदीरों की जन संख्या दर्श की गई हैं जिसकी संख्या में अब तक काफी विड़ती हो चुकी होगी सवाल नमबर 3 मचली पानी में सांस कैसे लेती है इसका सही जबाब है मचलीयों के पास गिल्स होता है जिससे वह पानी में घुला हुआ ऑक्सीजन निकालती है और सांस लेती है जिन मचलीयों के पास गिल्स नहीं होता है उन्हें सांस लेने के लिए पानी के उपर आना For example, dolphin जो सास ने निकले पानी से बाहर आती है सवाल नमबर 4 साबुदाना कैसे बनता है या कैसे बनाया जाता है इसका सही जवाब है साबुदाना को सागो पाम नामख पेड़ के तने के गूदे से बनाया जाता है इस पेड़ के बीच के हिस्से को पीस कर पाउडर बनाया जाता है इसके बाद इस पाउडर को च्छान कर गर्म किया जाता है जिसे से ताने बन सके साबूदाना को इंगलिस में सागो भी कहते हैं सवाल नमबर पाँच अस्थमा क्या है और ये कैसे ठीक होता है इसका सही जवाब है अस्थामा में रोगी की सांस नलियों में कुछ कारणों के प्रभाव से सूजन आ जाता है इस कारण रोगी को सांस लेने में तक्लिफ होती है जिसे अस्थामा कहते हैं जिसके लिए रोगी को इनहेलर भी दिया जाता है अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक जरूर करें आपका एक लाइक ही हमारा बहुत मोटिवेशन बढ़ाता है सवाल नमबर 6 धर्ती याने प्रिथवी कब खत्म होगी? इसका सही जवाब है व्यडियानिकों के अनुसार प्रिथवी पर जीवन ज्वाला मुखियों के विस्पोड से 25 करोड में खत्म हो जाएगी ऐसा होने पर प्रिथवी पर मवजूद 85% जीर नस्ट हो जाएगे ऐसा एक अनुमान 21 दिसंबर 2012 को लगाया गया था जो जूटा सावित हुआ सवाल नमबर 7 प्लूटो ग्रह सूरज से कितना दूर है? इसका सही जवाब है प्लूटो ग्रह सूर्य से 587 करोड 40 लाग किलो मेटर दूर है सवाल नमबर 8 दुनिया का सबसे लंबा आदमी कौन है? इसका सही जवाब है सबसे पहले इतिहास का जान लेते हैं इतिहास में अब तक का सबसे लंबा आदमी रॉबर्ट वाडलु थे जिसे 37-1940 को आखरी बार मापा गया था जिनकी उचाई 2.72 मीटर यानी 8.11.1 इंच है और वर्टमान में सबसे लंबा आदमी की बात करें तो सुल्तान कोसेन है जिनकी उचाई 2.29 सेंटिमीटर यानी 8.2.2 इंच है सवाल नमबर 9 WWE के रेसलर कितने पैसे कमाते हैं? इसका सही जवाब है WWE में सामिल रेसलरों को कमपणी की طरब से अच्छा पैसा मिलता है अब जान लेते हैं इनकी सालाना कमाई कितनी होती है जोहन चेन जिनकी सालाना कमाई 10.1 मिलियोन डालर यानी 1 करोड रूपिये है दूसरे नमबर में इनकी सालाना कमाई 26.5 मिलियन डॉलर यानि 65 लाक है सवाल नमबर दस ये आज का लाश्ट सवाल है फांसी के समय आखरी एक्षा क्यों पूछी जाती है इसका सही जवाब है कहा जाता है कि मरने वालों की आखरी एक्षा अधोरी हो तो उनकी आत्मा भूत बन कर भटकती रहती है उन्हें मोक्ष नहीं मिलता है इसलिए अपरादी की अंतिम इक्षा को पूरी किये जाती है लेकिन इसके लिए कई सर्थ भी रखे जाती है दोस्तो वीडियो कैसे लगा कमेंट में जरूर बताए और वीडियो को लाइक करें और अपने सभी दोस्तों के साथ सेयर करें अगर आप इस चैनल में नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को आल पड़कना ताकि हम जब भी वीडियो पोस्ट करें आप तक जल्दी पहुंस सके मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक लिए जहिंद वन्दे मात्राओ